हेलो दोस्तों, मैं हूं CA DURGESH PAL और आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं कि आप अपनी फर्म का इंडिविजुअल या कंपनी का TAN नंबर कैसे अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन के माध्यम से। तो प्रीवियसली मैंने पैन का एक वीडियो डाला था, उसमें बहुत सारी कमेंट्स थी कि TAN के ऊपर भी वीडियो बनाया जाए। तो मैं अभी TAN के ऊपर अब एक वीडियो, ये वीडियो बना रहा हूँ। इसमें TAN application online आप कैसे कर सकते हैं उसके बारे में आपको मैं इस वीडियो के माध्यम से बताता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों और दोस, दोस्तों TAN application के लिए सबसे पहले आपको जो करना है, आपको एक website का यहाँ पे website का नाम है जिसका नाम है tin slash N S D L dot com. ये आपको टाइप करना है, एड्रेस बार में ये टाइप करना है W W dot tin slash N S D L dot com. जैसे ही आप इस साइट को यहाँ पे इन करेंगे तो आपके डेस्कटॉप में ये साइट ओपन हो जाएगी। कंटिन्यू का बटन आपको दबाना है, कंटिन्यू करते रहना है। उसके बाद आपको जाना है सर्विसेज पे, राइट। सर्विसेज पे आपको जाना है, सर्विसेज सिर्फ क्लिक करना है तो आपको ऑप्शंस आएंगे। ये आपके राइट कॉर्नर में TAN का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप TAN के ऑप्शन में क्लिक करेंगे, थोड़ा टाइम ले रहा है अभी, तो TAN साइट नहीं चल रही, देखते हैं। TAN के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद ये ओपन होता है। आपको अप्लाई ऑनलाइन पे जाना है, न्यू TAN पे जाना है। आप चेंज और करेक्शन भी TAN में कर सकते हैं, सेकंड टैब उसी का था उसमें। तो आप ये इंस्ट्रक्शन जो भी आप पढ़ सकते हैं, राइट। मैं इंस्ट्रक्शन में ना आके डायरेक्ट नीचे आता हूँ। एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आपकी कैटेगरी के हिसाब से कौन पर्सन ऑथराइज रहेगा। इनकेस आप कंपनी का या ब्रांच का या डिवीजन ऑफ कंपनी के लिए TAN अप्लाई कर रहे हैं तो कंपनी के डायरेक्टर ऑथराइज होंगे। इंडिविजुअल हैं आप, सोल प्रोप्राइटर हैं, ब्रांच ऑफ इंडिविजुअल बिजनेस है तो सेल्फ खुद ही आप करेंगे। यदि आप एच यू एफ कर रहे हैं तो उसका कर्ता उसका ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव या ऑथराइज पर्सन होगा। यदि आप partnership firm है तो any partner of the firm होगा। यदि आप ई ओ पी है, association of person, body of individual और association of person, trust और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन है तो authorise signatory cover under section 140 of income tax act के अंदर जो आता है वो बंदा यहाँ पे ऑथराइज पर्सन कहलाएगा, राइट। तो दोस्तों चलते हैं आगे ऑनलाइन फॉर्म में। दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, जब आप फॉर्म पूरा फिल कर लेंगे, फिल करने के बाद उस फॉर्म को एक्नॉलेजमेंट को ड्यूली साइन करके आपको इस एड्रेस पे कोरियर करना पड़ेगा, स्पीड पोस्ट करना पड़ेगा, तब आपका TAN अलॉटमेंट होगा। और TAN अलॉटमेंट आपका विद इन 15 डेज होगा, जो आपके मेल पे आपको आएगा, राइट। तो ये आप ध्यान रखिए कि आप ये फॉर्म जो मैं आगे बता रहा हूँ ये फिल करने के बाद, उसका एक सबमिट करने के बाद कुछ रिक्वायर्ड पेमेंट होती है पच्चीस तीस रुपये की या पचास रुपये की, वो पेमेंट करने के बाद आपको उसका प्रिंट निकालना है। उस प्रिंट को इस एड्रेस पे, बेंगलुरु के ये एड्रेस पे आपको स्पीड पोस्ट करना होगा, राइट। और ये जो है आपको मिनिमम पंद्रह दिन में वहाँ पहुँच जाना चाहिए और आप जिस दिन आप भेजोगे between fifteen to seven to fifteen days में ये टेन आपका अलॉटमेंट हो जाता है, राइट। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आया है अप्लाई न्यू टेन पे, तो आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है। कौन सी कैटेगरी है आपकी, central government, state government, company, branch, individual, firm. अब जो भी कैटेगरी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। यदि आप इंडिविजुअल सेलेक्ट करते हैं तो इंडिविजुअल की कैटेगरी का फॉर्म आपको भरना पड़ेगा। यदि आप फर्म करते हैं तो फर्म से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जाएगी। <clears throat> यदि आप कंपनी करते हैं तो कंपनी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जाएगी। अभी मैं एक काम करता हूँ, आपको एक इंडिविजुअल नहीं, एक फर्म के हिसाब से आपको बता देता हूँ, वहाँ पे सारी चीज़ बता दूंगा। तो ये क्लिक हमने कर लिया, राइट। अब कंपनी है, कैटेगरी ऑफ डिडक्टर हम फर्म के इसमें करते हैं, दोनों जगह हमने फर्म कर लिए। अब दोस्तों इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, उसके बाद सेलेक्ट के ऑप्शन में अपने को क्लिक करना है। जैसे ही आपने वहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, फर्स्ट अप्लाई न्यू टेन पे सेलेक्ट के ऑप्शन में क्लिक करिए। अब दूसरा इंपॉर्टेंट होता है, ये फॉर्म नंबर 49B आपका ओपन हो गया है टेन एप्लीकेशन का एज अ डायरेक्टर। अब आपको ये एरिया कोड, ईओ टाइप और रेंज और ईओ कोड सर्च करना है, तो क्लिक here कीजिए। आप जिस भी लोकेशन पर रहते हैं इजीली मिल जाएगा। आपका फर्म का नाम फॉर एग्जांपल ई से चालू होता है, तो आप ई से क्लिक करिए। नहीं सॉरी, फर्म का नहीं, आप किस सिटी से है उस सिटी का पहले नाम कीजिए। जैसे डी में सेलेक्ट करता हूँ फॉर एग्जांपल, तो डी से बहुत जगह आ जाता है। जैसे दिल्ली में सेलेक्ट करता हूँ, राइट। अब दिल्ली जैसी सेलेक्ट करेंगे तो दिल्ली का ईओ टाइप, ईओ कोड और रेंज आ जाएगी। अब सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आपका जो फर्म का नाम है, इंडिविजुअल का नाम है या कंपनी का नाम है, स्टार्ट किस चीज़ से होता है। फॉर एग्जांपल आपका स्टार्ट होता है अल्फ़ाबेट सी, फर्स्ट नाम आप सी, सी से स्टार्ट होता है, तो आपका वार्ड नंबर ये होगा। यदि आप जे के या का से चालू होता है, ई एफ से, तो यहाँ आप सेलेक्ट कर लीजिए, जिस नाम से भी आपका चालू होता है उस रेंज पे आपका बैठता है, आप उसको सेलेक्ट करिए। मैं अभी कोई ये सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये सेलेक्ट करने के बाद आपका ऑटो फिल आ जाएगा, सबमिट कर दीजिए। तो ये आपका देखिए यो कोड ऑटोमेटिक आ गया, यो टाइप आ गया, रेंज कोड आ गया, यो नंबर आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे दोस्तों ये बोल रहा है आप सेंट्रल गवर्नमेंट है कि नहीं है, आप स्टेटुटरी ऑटोनॉमस बॉडी है नहीं है, आप कंपनी है कि हाँ। इनकेस यदि आप कंपनी होंगे तो यहाँ पे आपको कंपनी की डिटेल भरनी पड़ेगी, नेम ऑफ कंपनी भरना पड़ेगा, डेजिग्नेशन ऑफ पर्सन रिस्पॉन्सिबल मतलब एथराइज पर्सन का नाम डालना पड़ेगा, मतलब डायरेक्टर का नाम। इसके अलावा बाकी कोई कॉलम नहीं भरना। यदि डी में आप ब्रांच डिवीजन है तो उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको डालनी होगी।
राइट। अब आप ब्रांच इंडिविजुअल भी नहीं है, हाँ। अब दूसरा, यदि आप फर्म है तो आपके यहाँ पे ऐसा मतलब हाईलाइटेड आ जाएगा। हमने फॉर्म सेलेक्ट किया ना, तो फॉर्म के केस में क्या होगा, आपको यहाँ पे फॉर्म का नाम लिखना है, मैसर्स जो भी नाम आपको लिखना है, आपको फर्म का नाम लिखना है, राइट। उसके बाद आपको क्या करना है, उसका एड्रेस लिखना है, जो रेंट एग्रीमेंट के हिसाब जहाँ पे रजिस्टर्ड बिजनेस एड्रेस है, एड्रेस है वही आपको लिखना है। दूसरा <clears throat> एड्रेस, फ्लैट नंबर, ये सारी चीज़, पिन कोड, ईमेल आईडी आपको लिखना है, मोबाइल नंबर आपको लिखना है, ये सब चीज़ें आपको फिल करनी है। उसके बाद बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो सब आपको डालनी है, right. National nationality of director Indian है, फॉरेन है, ये आपको डालनी है इंडियन। और ऑलरेडी आपके पास टेन TCS का नंबर या टेन का नंबर है तो डालना है, नहीं तो परमानेंट अकाउंट नंबर फर्म का डालना है यहाँ पे, फर्म के केस में, कंपनी के केस में कंपनी का, और इंडिविजुअल के केस में स्वयं का इंडिविजुअल का पैन नंबर डालना है। यदि आप फर्म में तो आपको वी आएगा, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा पार्टनर का नाम, as a capacity of partner, verified date at location आपको लिखना पड़ेगा, लाइक दिल्ली, ठीक। यहाँ पे आपका Ramesh as a authorise partner at Delhi, right. उसके बाद पेमेंट आपको सिंप्लीफाई पैंसठ रुपये का पेमेंट करना है। या आपके पास ऑप्शन है बहुत सारे, आप चाहे तो नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं, चेक और डिमांड ड्राफ्ट से कर सकते हैं। यदि आप नेट बैंकिंग सेलेक्ट करते हैं तो नेट बैंकिंग के थ्रू हो जाएगा। सबमिट का बटन दबाना है, पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद ऑटो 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 रीडायरेक्ट करके वापस इसी साइड में लेके आएगा। एक फॉर्म जनरेट होगा, उस फॉर्म का आपको प्रिंट आउट लेना है, चालान का प्रिंट आउट लेना है। यदि आप फॉर्म है तो उसमें पार्टनर का आधार और पेन और फॉर्म का पेन आपको अटैच करना है। और सेफर साइड आप चाहें तो एड्रेस प्रूफ भी अटैच कर सकते हैं। यदि कंपनी है तो M O A, A O A, company का पेन और एड्रेस प्रूफ आपको अटैच करना है और डायरेक्टर के के वाई सी, आधार और पेन अटैच करना है। दूसरा, आप इंडिविजुअल हैं तो स्वयं का पेन और आधार और एड्रेस प्रूफ बिजनेस का आपको ऐड करना है। दूसरा दोस्तों, इसमें फोटोज, प्रोप्राइटर कंपनी केस में कोई फोटो वोटो नहीं लगती और ना ही किसी केस में इसमें फोटोज की रिक्वायरमेंट है। बेसिक फॉर्म है, ये फॉर्म आपको सबमिट करना है, पेमेंट करना है और सिंपल सी प्रिंट आउट लेना है। और जो एड्रेस मैंने अभी सामने आपको बताया था उस एड्रेस पे आपको स्पीड पोस्ट करना है। सात दिन या पंद्रह दिन के अंदर आपको मेल पे आपका टेन नंबर अलॉट हो जाएगा, आपको मेल आ जाएगा। तो ये थी दोस्तों टेन की प्रोसेस सारी। तो मैंने सिंपली आपको बता दिया, टेन अप्लाई करने के लिए website है W W dot tin slash N S C D L dot com पे, फिर सर्विस पे जाना, टेन पे जाना, ऑनलाइन अप्लाई पे जाना, अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करना है, फॉर्म फिल करना है, ई ओ कोड, एरिया कोड ये सेलेक्ट करना है, बेसिक इन्फॉर्मेशन डालनी है, अथराइज पर्सन का नाम डालना है, इंडिविजुअल में खुद ही अथराइज होता है, फॉर्म में पार्टनर अथराइज होता है और कंपनी के केस में डायरेक्टर जो होता है वो अथराइज होता है। ये बेसिक चीज़ें भरनी है आपको और उसका प्रिंट आउट निकालना है पेमेंट करने के बाद ऑनलाइन, और पेमेंट करने के बाद फिर आप डायरेक्टली उसको बेंगलोर। एक तरीका ही होगा। दूसरा तरीका इसमें जो है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यदि आपके पास डिजिटल सिग्नेचर है तो आपको तुरंत ही पेन अलॉट हो सकता है, एक या दो दिन में अलॉट हो जाता है। उसकी भी प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। आप जाइए न्यू टेन पे जाइए, न्यू टेन के बाद आप वापस से नीचे पाएँगे तो ये जो ऑप्शन है ना, apply for new TAN for DSC user, इसके लिए आपको यूटिलिटी इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है, और उसको रन एज एडमिनिस्ट्रेशन करना है। डीएससी टोकन की यूटिलिटी आपके पास होना चाहिए। आप जिस काइंड के भी डायरेक्टर है, आप कंपनी है, कंपनी सेलेक्ट कीजिए, यहाँ पे सेलेक्ट के ऑप्शन में कीजिए, आपको फॉर्म ओपन हो जाएगा, राइट। ये फॉर्म जैसे मैंने भरने को बताया सेम टू सेम भरना है, पेमेंट करना है और पेमेंट करने के बाद डिजिटल टोकन लगा के अप्रूव करना है। फिर आपको इस केस में फिजिकल फॉर्म भेजने की आवश्यकता नहीं। सेम प्रोसेस है, सिर्फ डिजिटल सिग्नेचर लगा के एथोराइज पर्सन की, इंडिविजुअल केस में इंडिविजुअल की, फॉर्म के केस में पार्टनर की और कंपनी के केस में एथोराइज डायरेक्टर की डिजिटल सिग्नेचर से आप इसको अप्रूव कर सकते हैं। उस केस में आपको भेजने की आवश्यकता नहीं है। जो एड्रेस मैंने बताया था वहाँ भेजने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों यदि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हुआ हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.